नमस्कार, apkaakhbar के रविवारी अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। आज आप लोगों से कुछ बातें कहनी है। पहली बात ये कि देखिए, मेरा कोई इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट सिस्टम नहीं है, न ही कोई फाइनेंशियल सपोर्ट सिस्टम है। तो आप लोगों से आज एक अनुरोध करना है। और अनुरोध ये है कि आप लोग जिन भी व्हाट्सएप ग्रुप में हों, अपने साथी, अपने मित्र, रिश्तेदार, घर के लोग, उन तक अगर मेरा वीडियो पहुंचा सकें, अगर उन तक भेज सकें और उनसे रिक्वेस्ट कर सकें सब्सक्राइब करने के लिए, केवल इतना ही करना है। वो सब्सक्राइब करें या ना करें, उन, ये उनकी मर्ज़ी पर निर्भर करेगा। उनको अच्छा लगेगा तो वीडियो देखेंगे, नहीं अच्छा लगेगा तो नहीं देखेंगे। मैं सिर्फ आपसे इतनी अपेक्षा करता हूँ कि आप मेरा वीडियो उन लोगों तक पहुँचाने में मेरी मदद करें। ये मेरे लिए सबसे बड़ा सहयोग, मेरे लिए सबसे बड़ी सहायता होगी। एक बात। दूसरी बात कि 22 जनवरी, सोमवार 22 जनवरी 2024 से मैं सुबह 5 बजे वाला वीडियो शुरू कर रहा हूँ। तो आप लोगों का समर्थन, सहयोग हमेशा की तरह मिलता रहेगा, ये मेरी अपेक्षा है। अब आते हैं आज के विषय पर। narendramodi को प्रधानमंत्री बने हुए मई में इस साल 10 साल हो जाएंगे। मेरी नज़र में उनके प्रधानमंत्रित्व काल की सबसे बड़ी राजनीतिक चुनौती दक्षिण में भाजपा के सूर्योदय की है। क्या प्रधानमंत्री narendramodi दक्षिण में भाजपा का उदय कर पाएंगे? ये बड़ी चुनौती है उनके सामने। और ये चुनौती इसलिए है कि इसमें केवल बात ये नहीं है कि आप संगठन खड़ा कर दें, आप वोट ले आए, कुछ सीटें ले आए। आपको विमर्श बदलना है, वो विमर्श जो 75 साल से आपके खिलाफ गढ़ा गया है। क्या विमर्श? दो तरह की बातें। एक, ये उत्तर भारत की हिंदी पट्टी की हिंदू हिंदी पार्टी है, तो हिंदू होना तो कोई पाप नहीं है और हिं-, हिंदी का समर्थन भी पाप नहीं है, कोई गलत काम नहीं है, कोई संविधान विरोधी काम नहीं है। देश की राजकीय भाषा है हिंदी, लेकिन इसको पेश किस रूप में किया जाता है? देखिए, यहीं पर विमर्श का खेल शुरू होता है। किसी पार्टी का हिंदी समर्थक होना या हिंदू होना या हिंदुओं का समर्थक होना, ये तो किसी तरह से गलत नहीं ठहराया जा सकता, लेकिन इसको नेगेटिव रूप में कैसे पेश किया जाता है, नकारात्मक तरीके से, कि इसको हिंद, हिंदी समर्थक से ज़्यादा इस बताया जाता है कि ये दक्षिण भारतीय भाषाओं की विरोधी पार्टी है।
और ये हिंदी का समर्थन करती है और दक्षिण भारत का विरोध करती है। क्यों? क्योंकि ये सनातन धर्म को मानती है। और जो ख़ासतौर से तमिलनाडु के संदर्भ में बात कर रहा हूँ कि द्रविडियन पॉलिटिक्स है, वो एथिस्ट अपने को मानते हैं, अनीश्वरवादी मानते हैं। हालाँकि ये बात भी गलत है। जो अनीश्वरवादी हैं, ख़ासतौर से डीएमके की बात करें, अगर द्रविड़ द्रविड़ मुनेत्र कड़गम की बात करें, ये वो पार्टी है जो इस समय तमिलनाडु में क्रिश्चियन धर्मांतरण को, यानी हिंदू से ईसाई बनाने के प्रयास को सबसे ज़्यादा मदद पहुंचा रही है। हिंदू मंदिरों को तोड़कर गिरजाघर यानी चर्च बनाए जा रहे हैं और ये ये पार्टी अपने को जो है अनीश्वरवादी बताती है। तो जो ये बोलती है, जो कहती है या जो विमर्श खड़ा करने की कोशिश करती है, उसके ठीक उल्टा आचरण है इसका, उसके ठीक उल्टा इसका चरित्र है। इस विमर्श को बदलना है मोदी को। मोदी को ये बदलना है कि भारतीय जनता पार्टी दक्षिण भारतीय भाषाओं की विरोधी है। मोदी को ये बदलना है कि हिंदूवादी होना या हिंदी का समर्थक होना इस देश के संविधान के विरोध में नहीं है और किसी भी भारतीय भाषा या किसी भी भारतीय प्रांत के विरोध में भी नहीं है। तो ये जो 75 साल का विमर्श है, इसको बदलने की चुनौती मोदी के सामने है। और मोदी को तमिलनाडु या दक्षिण का कोई राज्य जीतने से पहले कई प्रतीकात्मक लड़ाइयाँ जीतनी पड़ेंगी। और इस दिशा में प्रधानमंत्री narendramodi पिछले कई सालों से बहुत तेज़ी से कोशिश कर रहे हैं। आपने देखा होगा कि समय-समय पर दक्षिण भारत जाते हैं तो दक्षिण भारत के मंदिरों में भी जाते हैं और दक्षिण भारत के मंदिरों में जब जाते हैं वो तो दक्षिण भारतीय वेशभूषा में जाते हैं। यानी एक, एक, एक संदेश देने की कोशिश करते हैं कि इस संस्कृति से हमारा भी नाता है, इससे हम जुड़े हुए हैं, इसका हम सम्मान करते हैं, इसका, इससे हम प्रेम करते हैं। दूसरा, सेंगोल की स्थापना हो संसद भवन में, वो भी एक प्रतीकात्मक लड़ाई का ही हिस्सा था। या फिर काशी तमिल संगमम हो, उसका आयोजन। ये, ये बताने की कोशिश, ये दिखाने की कोशिश, ये साबित करने की कोशिश कि दक्षिण भारतीय संस्कृति और, और उत्तर भारतीय संस्कृति में कोई विरोधाभास नहीं है। ये दोनों भारत की ही संस्कृतियां हैं, दोनों भारतीय संस्कृति है और दो, दोनों में लड़ाई करके, चाहे नॉर्थ साउथ का डिवाइड खड़ा करके या हिंदी बनाम गैर हिंदी का की लड़ाई शुरू करके आप दरअसल देश का नुकसान कर रहे हैं, देश का कोई फ़ायदा नहीं कर रहे हैं। हो सकता है इससे आपको कुछ वोट ज़्यादा मिल जाता हो, हो सकता है आपको इससे चुनाव में सफलता मिल जाती हो, लेकिन अल्टीमेटली आप देश का नुकसान कर रहे हैं। ये बात एक दिन लोगों की समझ में आएगी। और एक बात तमिलनाडु के संदर्भ में ख़ास तौर से कि जो द्रविडियन पॉलिटिक्स है, द्रविडियन पॉलिटिक्स का जो विमर्श है उसको बदलना पड़ेगा भारतीय जनता पार्टी को। तो भारतीय जनता पार्टी तमिलनाडु में अपने को द्रविड़ पॉलिटिक्स के विकल्प के रूप में पेश कर रही है और उसका नेतृत्व कर रहे हैं प्रधानमंत्री के अलावा स्थानीय स्तर पर, यानी तमिलनाडु में के अन्नामलाई, जो भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, पूर्व आई आईपीएस ऑफिसर हैं। आईपीएस की नौकरी छोड़कर बहुत कम उम्र में राजनीति में आए और सीधे भारतीय जनता पार्टी में आए और भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेतृत्व उनके इस स्टैंड का समर्थन कर रहा है कि भाजपा ही तमिलनाडु में द्रविड़ पॉलिटिक्स का विकल्प पेश कर सकती है, उसकी वैकल्पिक राजनीति को प्रदेश में ला सकती है। अब आप देखिए एक और विमर्श है, कैसे तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर या गलत तथ्यों के आधार पर विमर्श खड़े किए जाते हैं। हम सब मानने लगते हैं उसको। ये कहा जाता है और ये सही भी है कि दक्षिण भारत में भारतीय जनता पार्टी बड़ी कमज़ोर है, सही है। आप चाहे वोट शेयर के लिहाज से देखें, चाहे लोकसभा में और विधानसभा में सीटों के लिहाज से देखें, तो कर्नाटक के अलावा भारतीय जनता पार्टी दक्षिण भारत में पाँच राज्य हैं और दो यूनियन टेरिटरीज हैं, इनमें भारतीय जनता पार्टी कमज़ोर है, इसमें इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन दक्षिण भारत की राजनीति, अब आप देखिए पूरे देश की राजनीति को अगर आप भौगोलिक दृष्टि से देखें तो दक्षिण और पूरब, इन दो दो भौगोलिक हिस्सों में जो वर्चस्व है वो क्षेत्रीय दलों का है, राष्ट्रीय दलों का नहीं। तो पाँच राज्य मैंने बताए दक्षिण के, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और दो यूनियन टेरिटरीज हैं, वो हैं पुदुचेरी और लक्षद्वीप। इनमें क्षेत्रीय दलों का बोलबाला है। पूरब में आ जाएं तो आप पश्चिम बंगाल की बात करें, चाहे उड़ीसा की बात करें और कुछ हद तक आप बात करें बिहार की, तो यहाँ भी क्षेत्रीय दलों का बोलबाला है। लेकिन उत्तर भारत, पश्चिम भारत और पूर्वोत्तर भारत में भारतीय जनता पार्टी का बोलबाला है। ये राजनीतिक दृष्टि से भौगोलिक आधार पर अगर आप चिन्हित करने की कोशिश करें पार्टियों की जो ताकत है उसको, तो आपको ये ये दृश्य दिखाई देगा। अब भारतीय जनता पार्टी दक्षिण भारत में कमज़ोर है, ये बात तो सही है, लेकिन कोई भी राष्ट्रीय दल दक्षिण भारत में मजबूत नहीं है और उसमें कांग्रेस भी आती है। कांग्रेस वो पार्टी है जो आज़ादी के आंदोलन से जुड़ी रही है, आज़ादी के आंदोलन का नेतृत्व किया है जिसने।
और उसके आज़ादी के बाद से, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से छह राष्ट्रीय अध्यक्ष दक्षिण भारत से रहे हैं। पट्टाभी सीतारमैया, नीलम संजीव रेड्डी, एस निजलिंगप्पा, के कामराज, पीवी नरसिम्हा राव और वर्तमान अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे। छह राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे जिस पार्टी के, जिस पार्टी ने लंबे समय तक दक्षिण भारत के राज्यों में राज किया हो, वो पार्टी इस सब के बावजूद जहाँ तमिलनाडु जैसे राज्य में जहाँ के कामराज, राजगोपालाचारी और और जी के मूपनार इस तरह के बड़े कद्दावर नेता रहे हों, वहाँ उन्नीस सौ बासठ में आखिरी चुनाव जीती थी कांग्रेस पार्टी। उसके बाद उन्नीस सौ सड़सठ में हारी, तब से आज तक लौटकर सत्ता में अकेले नहीं आ पाई। कभी एआईडीएमके, कभी डीएमके के साथ गठबंधन में ही सत्ता में, सरकार में अगर आती है तो आती है। लेकिन ये विमर्श कभी नहीं खड़ा किया जाता कि कांग्रेस पार्टी दक्षिण भारत में कमज़ोर है या उसका वजूद नहीं है। अब आप लोकसभा सदस्यों की संख्या से के हिसाब से देखिए, अभी चूँकि लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं तो इसलिए लोकसभा की बात करते हैं। एक सौ इकतीस, वन थर्टी वन लोकसभा सीट्स हैं दक्षिण भारत में, जिनमें से थर्टी नाइन, उनतालीस तमिलनाडु में है, एक पुदुचेरी के मिला दे तो चालीस। उसके अलावा लक्षद्वीप में एक सीट है, ये दो यूनियन टेरिटरीज की हो गई। आंध्र प्रदेश में 25 सीटें हैं और 17 सीटें तेलंगाना में हैं, कर्नाटक में 28 सीटें हैं और केरल में 20 सीटें हैं। अब इन एक सौ इकतीस, वन थर्टी वन सीट्स में से सिर्फ 57 सीट्स हैं जो राष्ट्रीय, दो राष्ट्रीय पार्टियों के पास हैं, कांग्रेस और भाजपा। और कांग्रेस और भाजपा में इसका बंटवारा कैसे है? भाजपा के पास उनतीस, ट्वेंटी नाइन सीट्स हैं, कांग्रेस के पास 28, एक सीट कम है। लेकिन कांग्रेस दक्षिण भारत में कमज़ोर नहीं है, बीजेपी दक्षिण भारत में कमज़ोर है। मैं लोकसभा चुनाव की दृष्टि से बात कर रहा हूं। इस समय दक्षिण भारत के दो राज्यों में कांग्रेस की सरकार है, कर्नाटक और तेलंगाना। तेलंगाना अभी हाल ही में जीती है। कभी आंध्र प्रदेश में, संयुक्त आंध्र प्रदेश में जब तेलंगाना आंध्र प्रदेश एक था तो कांग्रेस का वर्चस्व हुआ करता था। और कांग्रेस पार्टी ये जो 28 सीटें जीती है, इनमें से दो राज्यों में बड़े गठबंधन और लोकप्रिय गठबंधन और जो क्षेत्रीय दल है, जो प्रभावी क्षेत्रीय दल है, उससे गठबंधन के आधार पर जीती है। पहला डीएमके के साथ तमिलनाडु में, तमिलनाडु में उनतालीस में से 9 सीटों पर कांग्रेस पार्टी लड़ी और 8 सीटों पर जीती। इसी तरह से केरल में यूडीएफ है, यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट, उस कई पार्टियों का गठबंधन है, उसमें 20 में से 19 सीटें ये गठबंधन जीता 2019 के चुनाव में।
पंद्रह सीटें कांग्रेस अकेले जीती। तो ये गठबंधन की ताकत है। कर्नाटक में गठबंधन के बावजूद कांग्रेस को सिर्फ एक सीट मिली अट्ठाईस में से। जेडीएस से उसका गठबंधन था, इसके बावजूद सिर्फ एक सीट मिली। बीजेपी को 28 में से 25 सीटें मिली और एक उसकी सहयोगी निर्दलीय उम्मीदवार जीती। तो 26 सीटें 28 में से कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी को मिली। और 1991 से लगातार भारतीय जनता पार्टी को कांग्रेस से ज़्यादा लोकसभा सीटें मिलती रही हैं। लेकिन भाजपा दक्षिण भारत में कमज़ोर है और कांग्रेस मजबूत है। तेलंगाना में कुल 17 सीटें हैं लोकसभा की, जिनमें से चार भारतीय जनता पार्टी के पास हैं और तीन कांग्रेस के पास। लेकिन कांग्रेस दक्षिण भारत में मजबूत है और भारतीय जनता पार्टी कमज़ोर है। तो ये देखिए, विमर्श की ये ताकत होती है कि जो नहीं है उसको बना देना, जो सच नहीं है उसको सच के रूप में पेश कर देना। तो मेरी नज़र में प्रधानमंत्री narendramodi के लिए ये सबसे बड़ी चुनौती है। और केरल के त्रिशूर में जो महिला सम्मेलन हुआ, जिसको प्रधानमंत्री ने संबोधित किया, जहां उनका रोड शो भी हुआ, इस बात का संकेत है कि दक्षिण भारत में परिवर्तन की हवा बहना शुरू हो गई है। अब वो इस चुनाव में कितना वोट में कन्वर्ट होगी, कितना सीट में होगी, ये मुझे नहीं मालूम। मैं इतना कह सकता हूं कि 2024 के लोकसभा चुनाव में दक्षिण भारत में भाजपा की सबसे अच्छी परफॉर्मेंस होगी, सबसे अच्छा प्रदर्शन होगा। और अगर वो कांग्रेस से बेहतर हो तो कोई आश्चर्य नहीं, गठबंधन के, कांग्रेस के मजबूत गठबंधन के बावजूद। क्योंकि कांग्रेस को जो सीटें मिली हैं, तिरपन सीटें लोकसभा की कुल मिला के पूरे देश में, उनमें से सबसे ज़्यादा तीन राज्यों से हैं, केरल, तमिलनाडु, पंजाब। ये तीन ऐसे राज्य हैं जहां से सबसे ज़्यादा सीटें उसको मिली हैं। तिरपन में से इकतीस, thirty one out of fifty three, ये सीट्स जो हैं कांग्रेस पार्टी को इन, सिर्फ इन्हीं तीन राज्यों से मिली हैं। और दक्षिण भारत में उसको जो सीटें मिली हैं वो उसको मिली हैं केरल, तमिलनाडु और तेलंगाना से। उसके अलावा लक्षद्वीप की सीट एनसीपी के पास है। तो अब आप देखिए कि कुल मिलाकर जिस तरह से विमर्श बनाया गया है और जिस तरह से प्रधानमंत्री narendramodi दक्षिण भारतीय भाषाओं को प्रोत्साहित करने की, उनकी प्रशंसा करने की, उनकी ऐतिहासिकता को रेखांकित करने की, उनकी संस्कृति को बढ़ाने की बात, उनकी संस्कृति को सम्मानित करने की बात कर रहे हैं, जिस तरह से राज्यसभा में दक्षिण भारत के प्रबुद्ध वर्ग को जोड़ने की कोशिश हुई है। ये सारा फोकस है कि किस तरह से दक्षिण भारत में भाजपा का फुटप्रिंट बढ़ाया जाए, किस तरह से उसका विस्तार किया जाए, भौगोलिक विस्तार, जो पहले वोट शेयर में और फिर सीट में कन्वर्ट हो। एक और आखिरी बात जो विमर्श है जो गढ़ा जाता है भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ दक्षिण के राज्यों को लेकर, कहा जाता है कि दक्षिण में भाजपा का विस्तार इसलिए नहीं हो पाया, इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के जो राष्ट्रीय नेता हैं, जब वो इन राज्यों में जाते हैं तो हिंदी में भाषण देते हैं, वहाँ की जो भाषा है उसमें नहीं बोलते, इसलिए संवाद नहीं हो पाता, इसलिए उनकी बात लोगों तक पहुँच नहीं पाती, इसलिए उसका असर नहीं होता है। अब आप जरा एक मिनट के लिए सोचिए कि कभी इस तरह की बात कही गई जब जवाहरलाल नेहरू दक्षिण भारत के राज्यों में जाते थे, इंदिरा गांधी जाती थी, राजीव गांधी जाते थे, मनमोहन सिंह जाते थे, दस साल प्रधानमंत्री रहे। दक्षिण भारत के किस राज्य में गए? तमिलनाडु में तमिल में बोले, आंध्र प्रदेश में तेलुगु में बोले, कर्नाटक में कन्नड़ में बोले, केरल में मलयालम में बोले, किस राज्य में जाकर उस राज्य की भाषा से में संवाद किया, भाषण दिया? सोनिया गांधी 20 साल से ज़्यादा समय तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहीं। कांग्रेस के इतिहास में कोई भी नेता इतने लंबे समय तक अध्यक्ष नहीं रहा है। लेकिन सोनिया गांधी दक्षिण भारत के राज्यों में जाकर किस राज्य में उस राज्य की भाषा में उन्होंने भाषण दिया? तो ये विमर्श कांग्रेस के लिए क्यों नहीं गढ़ा जाता कि कांग्रेस के नेता जब उन राज्यों में, दक्षिण भारत के राज्यों में जाते हैं तो उनकी भाषा में संवाद नहीं करते, इसलिए जो है असर नहीं होता। ये नकली विमर्श गढ़े जाते हैं और बार-बार उनको, बार-बार जैसे कहते हैं ना, झूठ को बार-बार बोलते रहिए सच लगने लगता है, उस तरह से बनाया जाता है। तो भारतीय जनता पार्टी को इन सारे विमर्शों को तोड़ना है जो झूठ के आधार पर गढ़े गए हैं, और अपना विमर्श तैयार करना है कि भारतीय जनता पार्टी भारतीय संस्कृति, भारतीय राष्ट्रीयता, इससे जुड़ी हुई पार्टी है। वो किसी राज्य के, किसी राज्य की भाषा, किसी राज्य की संस्कृति, किसी राज्य के खान-पान, किसी राज्य की वेशभूषा, इनके खिलाफ नहीं है। वो सभी भारतीय भाषाओं, सभी भारतीय प्रांतों का समर्थन करती है और उनकी समृद्धि चाहती है। ये विमर्श जब तक लोगों तक नहीं पहुंचाया जाएगा, दो दो काम बीजेपी को करना होगा। एक, जो उसके खिलाफ झूठा विमर्श गढ़ा गया है उसको ध्वस्त करना, उसको खत्म करना, और दूसरा नया विमर्श तैयार करना। मैं बार-बार लौटकर तमिलनाडु पर आता हूं क्योंकि सबसे ज़्यादा मुश्किल भारतीय जनता पार्टी को तमिलनाडु और केरल में हो रही है।
कर्नाटक में उसकी सरकार रह चुकी है, कर्नाटक में लोकसभा की ज़्यादातर सीटें जीतती रही है। तेलंगाना उसका नया क्षेत्र होने वाला है। तेलंगाना में इस समय जो राम मंदिर का पूरे देश में राममय माहौल बना हुआ है, उसमें तेलंगाना में, दक्षिण के राज्यों में तेलंगाना में उसका सबसे ज़्यादा असर है। उसका असर आपको चुनाव के नतीजे पर भी दिखाई देगा, चुनाव के दौरान भी दिखाई देगा। तेलंगाना से जो खबरें आ रही हैं उनके मुताबिक तेलंगाना में गली गली मोहल्ले मोहल्ले से जो है वो प्रभात फेरियां निकल रही हैं राम मंदिर को लेकर। और ये सब स्वतः स्फूर्त हैं, कोई संगठन नहीं करवा रहा है, कोई भाजपा विश्व हिंदू परिषद या कोई और संगठन नहीं कर रहा है। तो और जिस तरह से अक्षत निमंत्रण के लिए लोग जा रहे हैं, जो लोग जा रहे हैं नंगे पैर जाते हैं, और जिनको निमंत्रण देने के लिए, अक्षत देने के लिए जाते हैं, वो लोग उनकी आरती उतारते हैं। ये दृश्य जो है आपको उत्तर भारत में नहीं दिखेगा इस तरह से, जितना आपको दक्षिण भारत में दिखेगा, क्योंकि दक्षिण भारत के लोगों ने अपनी संस्कृति को संजो कर रखा है। उत्तर भारत के लोग धीरे धीरे भूलते गए हैं। शायद उसका एक असर ये भी रहा है कि दक्षिण भारत पर मुगलों का और मुसलमानों का ज़्यादा असर नहीं रहा है, उत्तर भारत पर बहुत ज़्यादा रहा है। लेकिन कारण की बात अलग है। जो दिखाई दे रहा है इस समय सामने, उसको अगर आप देखें तो आपको दिखाई देता है कि भारत कहाँ बसता है, भारत की संस्कृति क्या है, भारत की आत्मा क्या है। भारत की आत्मा उसकी संस्कृति में बसती है। और ये आपको इस राम मंदिर के आयोजन के दौरान पूरे देश में दिखाई दे रहा है। तो दक्षिण भारत में भाजपा की राजनीतिक स्थिति सुधरेगी या नहीं ये पता नहीं, लेकिन इतना तय है कि दक्षिण भारत में भारतीय जनता पार्टी की जो छवि है वो ज़रूर बदलने जा रही है और सकारात्मक रूप से बदलने जा रही है। अब प्रधानमंत्री narendramodi के सामने चुनौती है कि इस बदली हुई सकारात्मक छवि को वोट में कन्वर्ट कर सकें। क्या प्रधानमंत्री narendramodi ऐसा कर पाएंगे? ये ऐसा प्रश्न है जिसका जवाब 2024 मई में ही मिलेगा। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।